तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो मैंने जो है नोटिफिकेशन ओपन कर रखी है। महात्मा गांधी स्मृति चिकित्सा महाविद्यालय इंदौर की तरफ से भर्ती निकाली गई है। यहाँ पे विज्ञापन देख सकते हो, इसे अच्छे से जो है यहाँ पे पढ़ सकते हो। इसमें दोस्तों नीचे देख सकते हो पीएसयू संविदा आधार पर मार्च 2021 तक की अवधि हेतु भर्ती निकाली गई है। पीडियाट्रिक सर्जन पीएसयू की जो है दो वैकेंसी है, जिसमें यूआर के लिए एक वैकेंसी है, एसटी के लिए एक वैकेंसी है। और यहाँ पे जो है staff nurse के लिए दो वैकेंसी है, एक वैकेंसी यूआर के लिए है और एक वैकेंसी ओबीसी के लिए रखी गई है। ओटी टेक्नीशियन के लिए यहाँ पे दो वैकेंसी है, जिसमें दो वैकेंसी यूआर के लिए रखी गई है। सभी लोग अप्लाई कर सकते हो। अदर स्टेट के लिए मैं बता दूं आपको जो है जनरल कैटेगरी मिलने वाली है। इसके बाद यहाँ पे नीचे आप लोग देखिए मैटरनल हेल्थ संविदा आधार पर मार्च 2021 तक की अवधि के लिए भर्ती निकाली गई है। पीजीएमओ के लिए यहाँ पे एक वैकेंसी है जो कि यूआर के लिए है और पीजीएमओ के लिए यहाँ पे मैटरनल हेल्थ के लिए देख सकते हो यहाँ पे दो वैकेंसी है, एक वैकेंसी यूआर के लिए, एक वैकेंसी एसटी के लिए रखी गई है। और staff nurse के लिए जो है आईसीयू, staff nurse आईसीयू जिसमें तीन वैकेंसी है, एक वैकेंसी यूआर के लिए, एक वैकेंसी एसटी के लिए, एक वैकेंसी एससी के लिए। तो staff nurse की बात करें तो सभी के लिए है, जैसे कि ओबीसी के लिए है, एससी एसटी यूआर सभी के लिए जो है यहाँ पे एक एक सीट, दो सीट ऐसे रख दी गई है कि आप सभी लोग जो है फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। इसमें जो है दोस्तों ये दो जो रखी गई है 2021 तक जो है भर्ती होने वाली है, इसको जो है बढ़ाई भी जा सकती है। और हम आगे बात करते हैं, पूरा वीडियो जरूर देखिए, पूरी जानकारी देने वाले हैं। इसके बाद डाटा एंट्री ऑपरेटर की जो वैकेंसी है, चार वैकेंसी है, तीन वैकेंसी यूआर के लिए है और एक वैकेंसी जो है यहाँ पे एससी के लिए रखी गई है, जिसमें यह एम ए एच आई के तहत जो है नीचे देख सकते हो M A H S I के तहत जो कि नियत वेतन के तहत जो है दो साल के लिए होने वाली है और इसके बाद जो है इसे बढ़ाया भी जा सकता है। तो यह जो भर्ती अलग से निकाली गई है डाटा एंट्री क्लर्क के लिए, और यह जो है संविदा बेस की जॉब नहीं है डाटा एंट्री ऑपरेटर या डाटा एंट्री क्लर्क के लिए। और उसके बाद यहाँ नीचे देखिए पीएसयू संविदा आधार पर मार्च 2021 तक की हम बात करें क्वालिफिकेशन की और सैलरी के बारे में, तो पीडियाट्रिक सर्जन आरबीएसके यहाँ पे देख सकते हो एमसीएच अप्लाई मेडिकल काउंसिल में पंजीयन अनिवार्य होना चाहिए। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आपको जो है यहाँ पे प्राथमिकता जी प्राथमिकता दी जाएगी। एक लाख रुपए जो है यहाँ पे आपको सैलरी मिलने वाली है। और अब हम बात करते हैं staff nurse के लिए, तो staff nurse के लिए बीएससी nursing जीएनएम वाले अप्लाई कर सकते हैं। nursing काउंसिल में जो है पंजीयन होना चाहिए, आपके पास जो है रजिस्ट्रेशन होना चाहिए nursing काउंसिल का, किसी भी स्टेट का फॉर्म भर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। और अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आपको जो है यहाँ पे प्रेफरेंस दिया जाएगा, प्रेफरेंस दिया जाएगा, बीस हज़ार रुपये सैलरी मिलने वाली है।
staff nurse के लिए, ओटी टेक्नीशियन के लिए जो है यहाँ पे डिप्लोमा इन ओटी टेक्नीशियन वाले अप्लाई कर सकते हैं। paramedical काउंसिल में जो है रजिस्ट्रेशन होना चाहिए और एक्सपीरियंस है तो आपको जो है यहाँ पे प्रेफरेंस दिया जाएगा। पंद्रह हज़ार रुपये सैलरी मिलने वाली है। उसके बाद जो है यहाँ पे मैटरनल हेल्थ संविदा आधार पर पीजीएमओ के लिए देख सकते हो, पीजी डिग्री डिप्लोमा वाले अप्लाई कर सकते हैं। एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये डिग्री वालों को मिलने वाला है और एक लाख रुपये डिप्लोमा वालों को मिलने वाला है। और यहाँ पे staff nurse आईसीयू के लिए यहाँ पर भी सेम सेम क्वालिफिकेशन है, बीएससी nursing जीएनएम वाले अप्लाई कर सकते हैं, बीस हज़ार रुपये सैलरी मिलने वाली है। और डाटा एंट्री ऑपरेटर क्लर्क के लिए यहाँ पे बीस हज़ार रुपये नियत वेतन मिलने वाली है दो वर्ष तक। और इसमें जो है ग्रेजुएशन वाले और पाँच साल एक्सपीरियंस है डाटा एंट्री ऑपरेटर में, तो फॉर्म को जो है आप लोग जरूर अप्लाई करिए। यहाँ पे बोला जा रहा है साफ साफ सीरियल क्रमांक एक से लेकर सात तक के पदों हेतु आवेदन पत्र मुख्य कार्यपालन अधिकारी एवं अधिष्ठाता शासकीय स्वशासित महात्मा गांधी स्मृति चिकित्सा महाविद्यालय AB road Indore, pin code दिया गया है के नाम से M G M medical college Indore. और उसके बाद जो आठवां नंबर है डाटा एंट्री कंप्यूटर ऑपरेटर, इसके लिए जो है फॉर्म प्राचार्य M G M allied health sciences institute K E H compound Indore के नाम से जो है कार्यालय इंदौर में बंद लिफाफे पर आवेदक का नाम, मोबाइल नंबर, पता एवं आवेदित पद का नाम स्पष्ट अंकित कर जमा करवाएं। ठीक है, जमा करना है। और यहाँ पे पहले 31 अगस्त रखा गया था, लेकिन अब जो है 7 सितंबर 2020 कर दी गई है। इसका जो है नोटिस नोटिस जारी कर दी गई है, मैं अभी आपको दिखा दूंगा। आप लोग जो है 7 सितंबर 2020 तक फॉर्म को भर सकते हो। तो 7 सितंबर लास्ट डेट रखी गई है, जल्दी से फॉर्म भरिए, जाके आप लोगों को खुद फॉर्म भरना है। उसके बाद यहाँ पे डिटेल्स दिया गया है, आईएफएससी कोड दिया गया है, अकाउंट नंबर दिया गया है एमजीएम मेडिकल कॉलेज की। और यहाँ पे जो है आपको आवेदन शुल्क के साथ जमा करना है, नहीं तो आपका जो है फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। ठीक है, नीचे दिया गया है, यहाँ पे देख सकते हो रसीद के साथ। नीचे मैं आपको बता दूं, जिसमें देख सकते हो अनारक्षित श्रेणी पद हेतु एक हज़ार रुपये और आरक्षित अनुसूचित जनजाति के लिए सात सौ पचास रुपये जो है यहाँ पे जमा करना है रसीद के साथ है। रसीद के साथ जो है आवेदन शुल्क यहाँ पे जमा करना है। ये देख सकते हो पूरा एड्रेस जो है दिया गया है और इसका जो है यहाँ पे पूरा एड्रेस भी दिया गया है, किसके लिए अप्लाई करना चाहते हो यहाँ पे जो है आपको अंकित करना है। और नीचे यहाँ पे देखिए आवेदन करने की अंतिम तिथि सात नौ दो हज़ार बीस रखी गई है। तो सात सितंबर 2020 तक जो है आप लोग डायरेक्ट टू डायरेक्ट फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, कोई भी यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। अच्छे से फॉर्म को फिलअप करिए। यहाँ पे देख सकते हो पूरा डिटेल्स दिया गया है, क्या नंबर, देखिए मोबाइल नंबर जो है आपको ज़रूर डालना है, अस्थायी पता, और इस तरह से जो है आपको ज़रूर फिलअप करना है। और एक सितंबर 2020 को जो है आपकी यहाँ पे एज लिमिट काउंट की जाएगी, एक सितंबर 2020 को।
सॉरी। उसके बाद यहाँ पे अच्छे से फिलअप करिए। क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट्स जो है अटैच करना है। यहाँ पे आधार कार्ड, स्थानीय निवास प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, बैंक में जमा किए गए शुल्क की जो रसीद है, रसीद आप ज़रूर जमा करिएगा, नहीं तो आपका जो है फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। यहाँ पे सिग्नेचर, स्थान और यहाँ पे डेट, ये सब जो है अच्छे से फिलअप करिए। देखिए जो है इसका फॉर्म जो है अलग अलग है। जैसे कि ये वाला जो फॉर्म है staff nurse शिशु रोग विभाग के लिए है, इसको जो है आपको यहाँ पे प्रिंट आउट निकाल के इसको अच्छे से फिलअप करिए। और यहाँ पे देखिए staff nurse से ऊपर देखिए staff nurse से शिशु रोग विभाग और ओटी टेक्नीशियन के लिए यहाँ पे जो है अनारक्षित श्रेणी के लिए पाँच सौ रुपये और आरक्षित श्रेणी अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए तीन सौ रुपये और ओटी टेक्नीशियन अनारक्षित श्रेणी के पद हेतु पाँच सौ रुपये जो है यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस लग रही है। तो एप्लीकेशन फ़ीस जो अलग अलग यहाँ पे दिया गया है। और नीचे आओगे तो यहाँ पे देख सकते हो M A H S I जो कि डाटा एंट्री कंप्यूटर ऑपरेटर है, यहाँ पर जो है आप फॉर्म भर सकते हो। इसमें जो है पाँच सौ पाँच सौ रुपये पाँच सौ रुपये सिर्फ अनारक्षित श्रेणी के लिए और आरक्षित श्रेणी अनुसूचित जाति के लिए तीन सौ रुपये जो है एप्लीकेशन फ़ीस लग रही है। तो इस तरह से जो है आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा इस नोटिफिकेशन का, उस पर क्लिक करके जो है आप लोग नोटिफिकेशन डाउनलोड करके अच्छे से प्रिंट आउट निकाल के फॉर्म को फिलअप करिए। फॉर्म को फिलअप करने के बाद डायरेक्ट टू डायरेक्ट जाके जो मैंने एड्रेस बता रखा है उस एड्रेस पे जाके आप लोगों को फॉर्म भर के जो है जमा कर देना है। फॉर्म जो है आपका सक्सेसफुल जमा हो जाएगा। मैं आपको बता दूं ये कोरोना की भर्ती नहीं है, 2021 तक भर्ती होने वाली है। 31 मार्च 2021 तक जो है ये भर्ती संविदा पर आपको रखा जाएगा। उसको जो है बढ़ाया भी जा सकता है, आपके जो पीरियड है उसको बढ़ाया जा सकता है, यह तो मध्य प्रदेश सरकार के ऊपर है। और भी कोई जानकारी चाहते हो, जी हाँ, कोई भी क्वेरी है प्लीज़ कमेंट करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।